हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Reproduction in organisms, जो कि 12th क्लास का फर्स्ट चैप्टर है। हर साल इसके ऊपर नीट के अंदर दो क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन पाए जाते हैं। उसके बाद में सीबीएसई बोर्ड के अंदर भी आ, बहुत सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर के ऊपर पूछे जाते हैं। तो आज लोग, आज आप लोग थोड़ी ध्यान से इसके ऊपर के जो पॉइंट्स है उसको गौर करो। आज तक आप लोगों ने सुना होगा, आ, देखा भी होगा और पढ़ा भी होगा Reproduction की जो डेफिनेशंस है। तो आज थोड़ी सी डिटेल में हम जो है डेफिनेशन देखेंगे। Reproduction की जो करेक्ट डेफिनेशन है आज के लेक्चर, लेक्चर में आप लोगों को देखने को मिलेगी। Reproduction it is the process in which an organism produce young ones similar to itself. अगर कोई ऑर्गेनिज्म है तो वो खुद के ही जैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म को बनाता है तो उसको हम Reproduction बोलते हैं। तो एक ये डायग्राम के अंदर भी देख सकते हैं कि कोई एक इंडिविजुअल है जो कि दूसरे इंडिविजुअल्स को क्रिएट करता है या बनाता है। तो it enables the continuity of the species generation generation after generation. एक जनरेशन से लेकर दूसरे जनरेशन तक स्पेसीज को बनाना, ये कंटिन्यूटी जो है आपको देखने को मिलती है। First generation, second generation, third generation, ऐसे जनरेशन आते रहते हैं। तो जनरली जो Reproduction होता है वो टू टाइप्स का होता है। First it is the asexual reproduction, second it is the sexual reproduction. तो आ, इसके बारे में भी हम डिटेल में बात करेंगे आगे जाके। The period from the birth to natural death of an organism is called life span. जो पीरियड रहता है जन्म से लेकर, ले, जन्म से ले, लेकर मृत्यु तक का जो पीरियड रहता है उसको हम लाइफ स्पैन बोलते हैं। No individual, no individual is immortal except unicellular organism. There is no natural death in unicellular organism. देखो ये, ये जो सेंटेंस है वो क्या कहता है, किसी भी, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है इमॉर्टल नहीं है। इमॉर्टल का मतलब होता है अमर, जिसने जन्म लिया है उसको मरना ही पड़ता है, उसका मृत्यु तय है, except unicellular organism. Unicellular organism को छोड़कर जितने भी बाकी जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है या अदर जो ऑर्गेनिजम्स है वो उनका जो डेथ है वो फिक्स है, उनको मरना ही पड़ता है। और जब तक नेचुरली डेथ नहीं, नेचुरली डेथ तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की नहीं होती, लेकिन आर्टिफिशियली उसकी डेथ हो सकती है, जैसे कि आप लोगों को, आप लोग भी कर सकते हैं। उसके बाद में बहुत सारे जो ऑर्गेनिजम्स है आ, उनका लाइफ स्पैन इस स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है। तो सबसे ऊपर जो है रोज़, रोज़ का जो लाइफ स्पैन है इस डायग्राम के अंदर आपको दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन जनरली रोज़ जो होता है वो 35 इयर्स तक जिंदा रह सकता है। उसके बावजूद अगर उसको आप लोग मल्च करते हैं, उसके भी कुछ मेथड्स होते हैं, उसको काट के किसी दूसरी जगह लगाना, उसके बाद में वो फिर से वो, वो अपनी जनरेशन को बढ़ाएगा, तो उसका लॉन्गर भी ड्यूरेशन रहता है, बहुत साल वो जी सकता है। उसके बाद में राइस प्लांट जो है थ्री टू सेवन मंथ तक उसका जो लाइफ स्पैन है वो आपको इधर दिए वाला है। बनियान ट्री 400 इयर्स, उसके बाद में banana tree two to three years, dogs का जो 22 इयर्स का लाइफ स्पैन है, बटरफ्लाई 1 टू 2 वीक्स तक वो जिंदा रह सकता है, फ्रूट फ्लाई 2 वीक्स तक वो जिंदा रह सकता है। उसके बाद में पैरट जो है 140 इयर्स तक उसका लाइफ स्पैन दिए वाला है, क्रोकोडाइल 60 इयर्स तक, हॉर्स का जो है 40 टू 50 इयर्स, उसके बाद में टॉर्टोइज 100 टू 150 इयर्स तक वो जिंदा रह सकता है, क्रो जो है वो 15 इयर्स तक जिंदा रह सकता है, काउ 22 इयर्स तक, एलिफेंट जो है 50 टू 70 इयर्स तक वो जिंदा रह सकता है। उसके बाद में थोड़े डिटेल में बात करेंगे हम Asexual Reproduction के बारे में। Asexual जो Reproduction होता है वो किस प्रकार का होता है? Asexual Reproduction के अंदर सिंगल पेरेंट इन्वॉल्व रहता है। It is the production of offspring by a single parent. Single parent से ही ऑफस्प्रिंग का जो प्रोडक्शन है वो होता है, उसके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन नहीं होता। और it is a seen in unicellular organism, simple plant as well as animals. कुछ एनिमल्स के अंदर Asexual जो Reproduction है वो जनरली देखने को मिलता है unicellular organism, simple plants as well as animals के अंदर आपको देखने को मिलेगा। The offspring are identical to one another and to their parents. Such morphologically and genetically similar individuals are called clones. Clones हम किसको बोलते हैं? जिसके कैरेक्टर जो भी है morphologically as well as genetically जो कि पेरेंट्स से मिलते जुलते हैं उसको हम क्लोन्स कहते हैं। Types of Asexual Reproduction, important जो टाइप्स है fissions, buddings as well as vegetative propagations. तो फिजन्स दो टाइप के देखने को मिलेंगे, binary fission as well as multiple fission. तो सबसे पहले हम बात करेंगे फिजन्स के बारे में। ये डायग्राम के अंदर देख सकते हैं बाइनरी फिजन अमीबा के अंदर आपको देखने को मिले, देखने को मिल रहा है। Fissions, in this the parent cell divide into two और मोर इंडिविजुअल। इसके अंदर क्या होता है, एक तो पेरेंट सेल जो है का डिवीजन टू सेल के अंदर होता है या मोर इंडिविजुअल के अंदर होता है, टू इंडिविजुअल के या मोर इंडिविजुअल के अंदर होता है। अगर टू इंडिविजुअल के अंदर होता है तो उसको हम बाइनरी फिजन कहते हैं। देख सकते हैं डेफिनेशन स्क्रीन के ऊपर और डायग्राम के अंदर भी आपको देखने को मिल रहा है। Binary fission, it is the division of binary fission, it is the division of parent cell into two individuals. For example amoeba और पैरामीशियम। डायग्राम के अंदर आपको दिखाई दे रहा है अमीबा और पैरामीशियम के अंदर एक सिंगल पेरेंट सेल है जो कि टू सेल के अंदर डिवाइड होती है, और उसको आप इंडिविजुअल भी बोल सकते हैं। और ये जो प्रोसेस है, ये जो फिजन है वो आपको अमीबा और पैरामीशियम के अंदर दिखाई दे रहा है। एक सिंगल पेरेंट सेल है जो कि उसका डिवीजन टू डॉटर सेल के अंदर हो रहा है तो उसको हम बाइनरी फिजन बोल सकते हैं। अगर सिंगल पेरेंट्स है और उसका जो डिवीजन है वो मेनी इंडिविजुअल्स के अंदर होता है या मेनी सेल्स के अंदर होता है तो उसको हम मल्टीपल फिजन बोलते हैं। एग्जाम्पल प्लाज्मोडियम और अमीबा जो नीचे के अंदर, नीचे के डायग्राम के अंदर आपको देखने को मिल रहे हैं।
बडिंग सेकंड टाइप आपको देखने को मिल रहा है बडिंग। बडिंग क्या है? In this a bud appears and grown into the parent body. After the maturation it detach from parent body to form new individual. जो पेरेंट बॉडी रहती है उसके ऊपर बड फॉर्म होता है, ये डायग्राम के अंदर आपको देखने को मिल रहा है। ऊपर की जो डायग्राम दिख रही है आपको, आ, उसके अंदर जो बड फॉर्मेशन हुआ है उसका जो कंप्लीट मैचुरेशन हो जाने के बाद वो पेरेंट बॉडी से डिवाइड हो जाएगा, डिटैच हो जाएगा और उसका जो फॉर्मेशन है न्यू इंडिविजुअल के अंदर देखने को मिलेगा। हाइड्रा के अंदर या स्पॉन्ज के अंदर ये जनरली पाया देखा देखने को मिलता है। हाइड्रा, स्पॉन्ज और ईस्ट के अंदर भी ये बडिंग का जो Asexual Reproduction है आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशंस, जो कि थर्ड Asexual Reproduction का, अ, पॉइंट है और टाइप्स है। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन ये क्या है? It is the production of offspring from vegetative propagules in plant. Plant के अंदर जो वेजिटेटिव पार्ट रहते हैं उसके माध्यम से किसी नए ऑफस्प्रिंग को क्रिएट किया जाता है या उसका, उसको जन्म दिया जाता है, अ, उसको हम, अ, वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स कहते हैं। Vegetative propagules are unit of vegetative propagation. एक यूनिट से प्रोपेग्यूल्स क्या है? किसी भी प्लांट का एक पार्ट है, अ, उसको आप लोग नीचे देखेंगे हम। Example for the vegetative propagules, buds, जैसे कि बर्ड्स जो पोटैटो के अंदर आपको देख, पोटैटो ट्यूबर्स के अंदर आपको देखने को मिल रहा है, उस बर्ड्स को आप लोग आइज भी बोल सकते हैं। उसके बाद में राइजोम जो गिंजर, जिंजर के अंदर पाया जाता है, बल्बिल्स अगेव प्लांट्स के अंदर देखने को मिलेगा, अ, जो कि सी डायग्राम आपको देखने को मिलेगी। Leaf buds of the bryophyllum जो पर्णपुटी वनस, अ, वो जो प्लांट रहते हैं उसके अंदर ही आपको देखने को मिलेगा। राइजोम्स बनाना के अंदर भी देखने को मिलेगा। Buds and rhizomes are arise from nodes of the modified stem. जो मॉडिफाइड स्टेम रहता है उसके अंदर बड्स और राइजोम्स, उसके अंदर से बड्स और राइजोम्स निकल के आते हैं। और जो नोड्स रहते हैं come in contact with damp soil और वाटर, वो डैम के अंदर, सॉइल के अंदर या वाटर के कॉन्टैक्ट में आते हैं तो उससे प्रोड्यूस होता है रूट्स और उस रूट से क्रिएट हो जाता है न्यू प्लांट। ये Asexual का जो, अ, अब Asexual Reproduction का जो वेजिटेटिव प्रोपेगेशन एक टाइप है उसके अंदर ये देखने को मिलेगा। एडवेंटिशियस बड्स किसको अंदर, किसके अंदर देखने को मिलेगा? ब्रायोफाइलम के अंदर। एडवेंटिशियस जो रूट है या बड्स है उसको रूट भी बोल सकते हैं, बड्स भी बोल सकते हैं। जो बड्स है उस बर्ड से एक नए, अ, ये बर्ड्स जो रहते हैं they arise from the notches at the margin of the leaf. जो नोच रहती है, जो मार्जिन रहती है लीफ की, उस मार्जिन के ऊपर ये जो बर्ड्स है वो आपको देखने को मिलेंगे। उसी बर्ड्स के माध्यम से नए जो प्लांट है वो क्रिएट हो सकते हैं या होते हैं। Bulbils of the agave plant, agave plant के अंदर भी ये देखने को मिलेगा। सी जो डायग्राम है उसके अंदर देखने को मिलेगा बल्बिल्स, द नाम नहीं दिए वाला। Offset of water hyacinth, offset जो पार्ट होता है वाटर हाइसिंथ का, टेरर ऑफ बंगाल भी उसको कहते हैं। Runner, sucker, tubers, bulge ETC जो पार्ट है ये पूरे वेजिटेटिव पार्ट है जो कि, अ, किसी भी नए इंडिविजुअल्स को क्रिएट करने का काम करते हैं। और ये सब बातें आपको ध्यान में रखने की, ये सिंगल पेरेंट होते हैं, उसके अंदर गैमेट का फॉर्मेशन नहीं होता, इसीलिए उसको हम Asexual Reproduction बोलते हैं।
Zoospore of Chlamydomonas, conidia of the Penicillium, gemmules in sponge, ये भी आपको डायग्राम देखने को मिल रही है। आ, ये कुछ अदर असेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स है जो कि आपके लिए इधर दिए वाले हैं। जूस्पोर जो है microscopic motile structure in some algae और प्रोटिस्ट के अंदर भी पाया जाता है। ये माइक्रोस्कोपिक है, विदाउट माइक्रोस्कोप आप इसको नहीं देख सकते, इस, इसके लिए उसको हमने माइक्रोस्कोपिक कहा है। Motile structure that means they can do movement, वो मूवमेंट भी कर सकते हैं। क्लेमाइडोमोनास के अंदर ये देखने को मिलेगा जूस्पोर। ये डायग्राम आपको देखने स्क्रीन के ऊपर देखनी है। कोनिडिया जो पेनिसिलियम के अंदर देखने को मिलती है, जेम्यूल्स ये स्पॉन्ज के अंदर देखने को मिलते हैं, वे कुछ असेक्सुअल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स है। Asexual reproduction is a common method in simple organism like algae, fungi. Asexual जो Reproduction है वो कॉमन मेथड है सिंपल ऑर्गेनिजम्स के अंदर, एक तो algae as well as fungi के अंदर देखने को मिलेगी। During the adverse condition they shift to sexual method. During adverse condition, adverse condition के अंदर, अ, जब भी कुछ, कुछ न्यूट्रिशंस का, अ, डिफिशियंसी, न्यूट्रिशन की डिफिशियंसी होती है या कुछ इन्वायरमेंटल चेंजेस होते हैं तो ये, अ, सेक्सुअल मेथड के अंदर इसको शिफ्ट कर देते हैं। Higher plant reproduce asexually, that is vegetative and sexually. Higher जो प्लांट होते हैं एक तो रिप्रोड्यूस करते हैं sexually as well as asexually, but most of the animals show only sexual reproduction. जो बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं वो सेक्सुअल Reproduction को ही इंडिकेट करते हैं। तो, अ, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम देखेंगे, अ, सेक्सुअल Reproduction के बारे में बात करेंगे। ओके, अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you, have a nice day.